हेलो बच्चों, आज रोटेशनल मोशन का वीडियो नमबर 6 हम आपके पास लाए हैं, जिसमें हम आपसे बात करेंगे मुवमेंट ओफ इनर्शिया थ्री डैमेंशनल बॉडी की, जैसे की सॉलिड स्फियर, हॉलो स्फियर, हॉलो कोन और सॉलिड कोन की. इससे पहले हम मुवमेंट ओफ इनर्शिया पे दो वीडियो कर चुके हैं, जो की है, रोटेशनल मोशन 04, रोटेशनल मोशन 05, रोटेशनल मोशन 04 में हमने आपको मुवमेंट ओफ इनर्शिया समझाया है, कि वो होती कौन सी कॉंटिटी है, I is equals to MR square, क्यो आया रोटेशन में क्या significance है, और थोड़े बहुत छोटे मोटे numerical, ठीक है, discrete particle के लिए, different particle के लिए, रोटेशनल मोशन 05 में हमने आपको मुवमेंट ओफ इनर्शिया निकालना सिखाया, किसका, continuous mass distribution का, rod का, disk का, ring का, और cylinder का भी वहाँ पे सिखा दिया, जबकि cylinder 3 dimensional है, वहाँ पे सिखाया, cylinder में कुछ trick लगाई है, कुछ trick से solve किया उसको, ठीक है, और हमने क्या सिखाया है, triangular lamina, rectangular lamina, ये सारी चीज़े वहाँ बताएं, आज के वीडियो में हम आपको moment of inertia, sphere का hollow और solid, और कोन का hollow और solid सिखाएंगे, और इसके बाद next lecture में हम पढ़ेंगे, theorem of perpendicular axis and parallel axis, तो मेरा नाम अलग प of inertia of hollow sphere, यहां से start करें, moment of inertia of hollow sphere, hollow sphere मतलब, मतलब वो नहीं आता वो जो बच्चों बॉल से खेलते हैं, जो बच्चों की बॉल होती है, अंदर कुछ नहीं, अंदर हवा भरी है, बाहर-बाहर क्या है, material, hollow sphere, तो बच्चों ये एक hollow sphere है, हमें इसका moment of inertia निकालना है, about about an axis, passing through, passing through, क्या चीज़, center of mass, about an axis, passing through, तो कोई भी axis ले ले, हमने ये axis ले ली, चाहे ये ले ले, चाहे जो ले ले, तहली बात तो ये समझो, कि sphere में हम center से pass करती हुई, कोई भी axis ले, सब के लिए moment of inertia सेम आएगा, भाई, sphere three dimensional में symmetric है, किता भी तरफ से देखो, sphere एक जैसा दिखता है, कोई अलग तरह से उसका behavior नहीं है, मतलब आप x-axis के about निकालो, center of mass से pass कराके, y-axis से निकालो, center of mass या z-axis पे, सब में moment of inertia क्या आएगा, same की अलग, बोल भाई, same की अलग, same आने वाला है, clear है, तो हम एक बात ये समझ गए पहले, कि जब हम sphere की बात करेंगे, तो moment of inertia about x-axis, moment of inertia about y-axis, will be equal to moment of inertia about z-axis, पर सभी अक्सित अब कहां से pass कराएंगे, center of mass से, तो किसी भी एक अक्सित का निकाल लेंगे, वही तीनों अक्सित का होगा, ठीक है, इतना तो हम समझ गए, या इसका हम equal to i मान ले, about any axis, about n की जगे मैं लिग दूँ, about any axis, which is passing through center of mass, ठीक है, अब मैं कहता हूँ, कि इस पे सारा mass तो यहां पे है, surface पे है, ठीक है, holosphere है, कोई भी mass अंदर नहीं है, तो सारा mass कहा है, surface पे, क्या किया जाए, क्या किया जाए, मैंने surface पे एक छोटा सा mass लिया, dm, कितना mass लिया, dm mass ले लिया, और मान लिया, इस point का coordinate है, x, y, z, बोल सकते हैं, इस point का coordinate, क्या, x, y, z, इस पूरे sphere का mass m और radius r, यह हमने एक assumption लिया, कि पूरे का mass m है और radius r, हमने एक छोटा size, यहाँ पे छोटा सा mass लिया, dm, जिसका coordinate है, x, y, z, इस point का coordinate है, x, y, z, अब आज मैं आपसे एक बड़ी important चीज़ पूछ रहा हूँ, जैसे मान लो, यहाँ पे कोई एक point लिया मैंने, इस जगह पर, इसका coordinate है, x, y, z, मैं बूछू, यह point, x axis से कितना दूर है, यह point, x axis से कितना दूर है, तो x axis से यह इतना दूर है, यह distance कैसे निकालोगे आप, यह triangle आपको दिख रहा है, यह triangle आपको दिख रहा है, यह इसका x axis से distance है, यह निकाल सकते हो आप, दिखूँ यह इसका distance किस से हूआ, यह इसका मतलब कौन सा value हुआ, यह इसकी z की value हुई, हूई की नहीं, और यह इसकी कौन सी value हुई, यह वाली, जो उपर जा रहे है, यह इसकी y की value हुई, यह z, यह y, यह x-axis से distance कितना हो जाएगा, under root y square plus z square, distance from x-axis, किसी भी point का distance from x-axis, under root y square plus z square, feel नहीं आया, चलो मैं 3D में feel कराता हूँ, आ जाएगा, मालों यहाँ एक point मेरे सामने है, और यह x-axis है, यह point है, यह x-axis है, यह x मुझे इस point का distance है, यह x-axis से, तो यह line join की, कुटूउग, यह distance चाईए, अब जरा trickle देखो, यह कचाक, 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 क्रेंगल दिखा, यह point था, यह x-axis, कुचूग, यह distance चाहिए, मैंने का, अब triangle देखो, यह kचूग, कचाक, कुचूग, यह distance चाहिए, मेरे को, अब यह क्या है यह कि Z में कितना आगे है और यह कितना है वाई में कितना उपर अब जरह डियागरम देखो Z में कितना आगे Y में कितना उपर दोनों चीज़े मिल गई तब आपने distance calculate कर लिया कुचुक कचुक कचाक तो यह Z यह Y यह X से distance हो गया कितना हो गा अंडरूट Z square plus Y square इसी तरह से अगर हम बोले distance from Y axis चाहिए हो तो बच्चों हो जाएगा अंडरूट बोलो X square plus Z square distance from Z axis किसी point का चाहिए हो तो अंडरूट X square plus Y square तो यह 3D की एक चीज़ है मैस में भी help करेगी आप इसको याद रखेंगे clear है न कि यह एक point याद रखोगे आप very good अब आते हैं topic पे अगर हम पूछें इस DM मास का moment of inertia of DM मास चोटे से मास DM का about X axis कितना होगा तो DM मास का चोटा सा moment of inertia di चोटा सा di about X axis moment of inertia का formula MR square moment of inertia का formula सबको पता है कोई यह एक दम गधा तो नहीं पैठा i is equals to MR square m मास होता है r distance मास का axis से जिस axis की बात हो रहेगी तो हमने बोला about X axis तो di x is equals to m into distance from X axis हो जाएगा so का square तो m into distance from x axis का square यानि इसका square तो हो जाएगा y square plus z square यह हो गया moment of inertia about x axis इसी तरह से moment of inertia about y axis बोलो m y axis तो y axis में कौन से टर्माएगा यह टर्मा जाएगा x square plus z square moment of inertia about z axis m अब z से distance कितना है यह वाला तो इसका square x square plus y square बोलो समझ में आ रहा है मैंने तीन axis के about moment of inertia निकाला x के about निकाला तो मैंने मास लिया m के जरी क्या होगा dm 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 multiplied by distance from x axis का square x axis से कितना distance है यह y के about निकालना है इसका moment of inertia about y तो y से इसका distance कितना होगा हमने देखा under root x square plus z square तो dm x square plus z square और ऐसे z के about clear है पक्का इसको मैं मिटार दूँ नोट कर लो रख कर दूँ उसको मैं बढ़े simple सी बात थी कोई point अगर 3D में है तो उसका x से distance होगा under root y square plus z square y से distance होगा under root x square plus z square और z से distance होगा under root x square plus y square मैंने कहा चलो इन तीनों को हम जोड़ देते हैं इन तीनों को हमने add कर दिया तो हमारे पास आया है di x plus di y plus di z is equal to यहां से देखो dm common हो जाएगा dm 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 y square y square 2 y square z square z square 2 z square x square x square 2 x square 2 x square तो 2 बाहर आ गया x square plus y square plus z square इसको सम करके देख लो दो बार x square है दो बार z square दो बार y square तो दो बाहर लिया x square अब हम एक दिमाग लगाएंगे अगर बच्चो i x is equals to i y is equals to i z is equals to i हो रहा है मतलग किसी भी axis के about अगर moment of inertia पूरे sphere का same आ रहा है तो एक को हम differentiate करें तो di x is equals to di y is equals to di z is equals to di बोल सकते हैं यानि ये सभी बराबर है और सभी di के एक पले तो हम लिख सकते हैं e times of di is equals to two times of dm x square plus y square plus z square अब यहां पर एक क्लिक आने वाला है बहुत बढ़ी एक क्लिक आने वाला है माल लो इसका radius r है capital r is the radius of this sphere अब r का distance 0 0 0 से r की value 0 0 0 से कहां तक है यहां तक है क्या r को vector form में लिख सकते हो सोच के बोलना क्या r को vector form में लिख सकते हो बिलकुल लिख सकते हो बच्चों बिलकुल मत घबराना r यहां से यहां तक एक vector है तो r की value मेरे ख्याल से हो जाएगी ये माइनस ये i cap ये माइनस ये j cap और ये माइनस ये k cap येस और no एक point ये एक point ये इसके बीच का vector तो x-0 x i cap y-0 y j cap z-0 z k cap क्या यहां से मुझे आप mod r की value बता सकते हो under root x square plus y square plus z square yes or no बच्चों दा answer should be yes or no it is yes mod r निकालो कैसे निकलोगा under root i वाले का square plus j वाले का square plus k वाले का square होई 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 अब जड़ा है एक स्क्वेर प्लस y स्क्वेर प्लस z square होई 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 यह तो आर का square है नहीं आई बात मैंने कहा अगर ये radius r है ये तो भाई क्या है इसका origin है तो 0 0 0 होगा origin से इस point का coordinate x y z लिया है तो मैंने कहा इस वेक्टर की आप value लिख सकते है आपने कहा x minus 0 x i cap y minus 0 y j cap z minus 0 z k cap मैंने कहा मैं इस mod r की value बता हो तो आप देका under root इसका square इसका square इसका square इसका square इसका square इसका square मैंने कहा यही तरम तो वहाँ लिखा x square plus y square plus z square तो आप बोलोगे sir is equals to r square यानी we can say three times of di is equals to two times of dm multiplied by r square yes or no yes yes or no yes to note कलने इसको फिर इसको फिर मिटार दूए clear होगे इतनी बात मैंने di x, di y, di z को सबको मिला क्या लिख दिया three times of di फिर मैंने x square plus y square plus z square क्या लिख दिया r square मिटार दे इसको अच्छा derivation समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है मैंने क्या कहा x square plus y square plus z square किसके equal होगा r square के और एक बात और क्या बोली कि di x, di y, di z सब बराबर किसके equal di के ये दो बाते ही उसकी वापस आओ three times of di is equals to two times of dm multiplied by r square बज आब integrate कर दो दो तरफ एक छोटे से dm के लिए हो गया सारे dm के लिए अगर मैं ये कहानी repeat करूँ सारे dm के लिए अगर मैं ये कहानी repeat करूँ तो मेरे ख्याल से काम बन जाएगा सारा मास आ जाएगा सारा मास तरफ इस पे अच्छा three times of di three constant बाहर di का integration i two constant बाहर ये r square भी तो constant है जैसे माल लो यहां कोई coordinate तुमने point लिया उसका coordinate कुछ और है x1 y1 z1 पर x square plus y square plus z square फिर कितना आएगा r square तो r square भी constant integration of dm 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 integration of dm मतलब क्या है यहाँ dm लोगे यहाँ dm लोगे यहाँ dm लोगे यहाँ dm लोगे भी यह dm होता क्या है छोटे-छोटे मास में m को तोर ना अब सारे छोटे-छोटे मास को जोडा तो m वापस तो i is equals to 2 by 3 mr square this is moment of inertia of a holosphere about any axis which passes through its center of mass moment of inertia of holosphere about any axis passing through center of mass तरीका याद रहेगा सबसे easiest तरीका है यह मैंने बोला ix is equals to iy is equals to iz क्यों बोला क्योंकि sphere एकदम symmetric है disc देखो symmetric नहीं होती है disc चप्ती होती है xy plane में किसी और तरह से दिख रही है z plane से देखो पतली से दिख रही है xy से ऐसे दिख रही है but sphere तीनो जगे से एक जगे सादखता है यहाँ से देखो वहाँ से symmetric है मतलब moment of inertia किसी भी access के about लेंगे से वहाँ हमने कहा एक छोटा सा point dm ले लिया इसका moment of inertia di is equals to dm into distance का square किस axis के about x axis तो हमने कहा इस point का x से distance कितना होगा under root y square plus z square तो हमने कहा di is equals to dm distance from x square फिर हमने कहा इसका moment of inertia about y axis y से इसका distance कितना होगा under root x square plus z square तो dm into r square x square plus z square under root का square ति तीनों को add किया हमने कहा इन तीनों का sum किसके बराबर होगा three times of di जोंकि symmetric है फिर हमने का X² प्लस Y² प्लस Z² क्या बन जाएगा R² क्योंकि R की value क्या है XI cap, YJ cap, ZK cap बस इसके बाद कुछ नहीं इसके बाद हमने इसको बाहर वहल लिया DM को जोड़ा हो रहा है 2 by 3 MR² is the final answer I hope I am clear पक्का समझ में आया बहुत बढ़ी है भाई अब चलते हैं Moment of inertia अच्छा, Axis का ध्यान देना कौन सी Axis थी Axis से फरक पड़ता है Moment of Axis से फरक पड़ता है Question मत solve कर देना बोलना सर, आपने जो लिखाया वो तो आया नहीं आप तो बोल लेते ये Axis पर डिपेंड करता है Moment of inertia जब तक perpendicular और parallel Axis theorem नहीं हो जाता तब तक आप सवाल नहीं लगा पाऊगे Next, Moment of inertia of of solid sphere of solid sphere about any axis passing through center of mass अब हम solid sphere को देखेंगे ये हमारे पास एक solid sphere है solid sphere क्या जब तरबूज हो गया हमारे पास नीबू हो गया हमारे पास solid sphere अंदर तक पूरा material भरा हुआ है उसमें हर तरफ अब इसका मास फिर से कितना मालने यम, radius कितना आर अब क्या करे क्या करे इसमें तो यार कोई तरीका सोचना पड़ेगा क्या किया जाए, क्या किया जाए कैसी body है ये? त्री-डामेंशन बोडी है कि ट्ू-दैमेशन है यहां भी मठी दिया, लंदर ही मठी है क्या करे, क्या करे, क्या करे, क्या करे एक काम करते हैं इंटिग्रेट तो करना ही पड़ेगा सबको पता है, सेंटर से आर डिस्टन्स दूर आके एक हॉलो स्फियर काटते हैं, सेंटर से आर डिस्टन्स दूर आके एक हॉलो स्फियर, एक दम पतला सा स्फियर काटते हैं, हॉलो स्फियर, ठीक है, हम सेंटर से आर डिस्टन्स दूर आके पतला सा hollow sphere काटे बहुत पतला सा, रिंग नहीं है ये ये क्या है? hollow sphere, very thin hollow sphere which is very thin एकदम पतली सी hollow sphere r radius पे आके कितना thin कि इसकी जो थिकनेस है वो बहुत पतली है, dr है इसकी थिकनेस इसकी थिकनेस कितनी है? इसकी थिकनेस dr है, बहुत चोटी से से मास मान ले थैं है, dm सुणो ध्यान से, इसका मास मान लिया, dm किसकी अबाउट निकालना है moment of inertia? center of master care about, आपको पता है चाहे x में निकाले, y में निकाले, z में निकाले सब सेम आएगा, इसमें तो कोई doubt नहीं है, चाहे x में निकाले, चाहे Y में निकाले चाहे Z में निकाले चाहे उसी को हम I बोल दें इसमें तो कोई डाउट नहीं हाल करफ इस सेमेट्रिकल ये भी दिखाई पाड़ा हम नेका पहले इस ring का moment of inertia बताओ let us find moment of inertia of elemental इसको हम elemental बोलते हैं छोटा जो गाटते है elemental hollow sphere hollow sphere about given axis जो axis given उसके about इस sphere का जरा moment of inertia बताओ छोट ऐसा moment of inertia di is equals to dm और इसका distance कितना है यहां से r dm r square बोलो सही है इसका mass कितना है dm distance कितना है r dm r square बोलो सही है नहीं सही है गलत है ये ये hollow sphere है hollow sphere का moment of inertia dm r square mr square नहीं होता hollow sphere का hollow sphere का moment of inertia होता है 2 by 3 mr square अब भी पड़ा ये नहीं होता 2 by 3 mr square होता है गलत हो जाएगा गलत हो जाएगा बोलो clear हुआ मतलब इस hollow sphere का moment of inertia जिसका mass dm है about this point अब axis यहीं होगी z हो y हो x हो कोई दिक्कत नहीं 3d में चल ले कराने इसका mass dm है कोई दिक्कत नहीं इसका moment of inertia होना चाहिए 2 by 3 dm r square इस छोटे से sphere का radius r और mass dm 2 by 3 यहीं पे गलती होती है बच्चों से आप इसको mr square लिख देते गलत हो जाता dm r square 2 by 3 dm मैंने क्या किया मैंने जो element काटाना वो अपने आप में एक hollow sphere था सिर्फ dm नहीं है उसकी significance है वो एक hollow sphere है और hollow sphere का moment of inertia 2 by 3 m r square तो मैंने element का mass dm यहाँ पे r square into 2 by 3 किया यह कर देते हैं बच्चे p m r square बोलते हैं इसका mass dm distance r dm r square गलत यह कि sphere है hollow sphere यानि हम solid sphere को किस से बनाएंगे infinite hollow sphere से बनाएंगे हम एक solid sphere को किस से बनाने जा रहे infinite hollow sphere से एक hollow sphere दूसरा hollow sphere तीसरा hollow sphere चौथा ऐसे करते करते हैं इसको खुब छोटे खुब बे सारे hollow sphere में बाट देंगे फिस सारे hollow sphere का moment of inertia जोड देंगे तो solid sphere का ज़एगा बढ़िया clear तो हमने इसको करेंगे integrate R की value सबसे पहले 0 करते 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 आखरी sphere यहां पे लोगे R की value capital R तक तो 0 से लेके R जाएगा capital R तक अब भही सदियों से चली आ रही problem कि ये चीज़ integrate नहीं हो सकती भहीया DM को R के साथ कैसे integrate करोगे R square को DR के साथ integrate कर सकते थे DM को किसी mass के टम के साथ integrate कर सकते हैं अब आर के टम तो DR से integrate होगा ना pardon my language R के टम तो DR से integrate होगा ना ऐसे दो नहीं होगा तो क्या किया जाए अब सोचा जाए कि इस DM को कैसे हटाना है भाई साब ये है 3 dimensional body 3 dimensional body के लिए हमारे पास होता है ध्यान देखो mass per unit volume इसको हम बोलते हैं बच्चों row तुम मत रो symbol है row mass per unit volume इसको हम बोलते हैं row कहने का मतलब कि 1 meter cube volume का जो mass होगा वो होगा row mass per unit volume unit volume का mass है row जैसे 2 meter cube volume का जो mass होगा वो होगा 2 rho इस तरह से 3 समाज गए mass per unit volume छोटे से volume का single volume का 1 volume का mass rho है 2 volume का 2 rho 3 volume का 3 rho अगर मैं इस sphere का volume निकाल लिए तो मैं इसका mass निकाल सकता हूँ 1 का mass है rho इसका volume मिल या है तो multiplied by rho 1 meter cube का mass rho 2 meter cube का 2 rho 3 meter cube का 3 rho इसका volume मिल जा है तो volume times of rho volume times of rho इसका volume मिलना थो volume of छोटू sphere वोल्यू स्फियर volume of this hollow sphere अब इसका volume कैसे निकाले है इसका volume कैसे निकाले सार यह तो sphere है sphere का of Люб 4 by 3 pi r cube है यह इसका वही इसका और तो सहरा को लीर माज आहंगा तब नहीं हमिए इसका बॉटिम चाहिए मास् तो इसके अंपरा है छोटी छोटी मगर मोटी बातili शक्तिमान देठा है तुम लोग ने देखा होगा ना तुम लोग एवेंजिस देखते हो, हम लोग ने इंडिया का पहला सपाले का पहला स्पारिव देगा ता या अन्दर भन रहे हमें एस चीड का वालियम क्या चाहिए उन्ससका वालियूम, डू इतने का वाल्यूम पता चल जाए एक मिर क्यूंड काम करू फ़खभा रो इतने का वोल्यूम पता चलिजाए तो vào यह वाल्म किसे निक्लेगा सर बताता हूं एक काम करो एसे सिफियर को 20 से ऐसे काट और विज तो भ़ड़ मैं200 यह पमपर से काटे अगद और बहुत पतली सी बनेगी, यह पुरा खुल जाएगा कि नहीं, सोचो अपने दिमान के सोचो, कि वह जो बाड़ा होता है, बाड़ा छोड़ दो, जो प्लास्टिक की बॉल होती है, गंदी वाली एक दम सस्ती वाली, उसको काट दो जाते हैं, पुरी एक खुल जाती कि नहीं, एक दम फ्लोर जैसी बन जाती है, परदे जैसी है, चादर जैसी, तो इसको हमने एक खेला के चादर जैसा बना लिया, आप ध्यान से देखो, इसका ये एरिया निकाल सकते हो, बिल्कुल निकाल सकते हो, इस फियर का जो सर्फेस एरिया था, वही खुल के ये बनेगा, इस पूरे चादर का सर्फेस एरिया हो जाएगा, फूर पाई आर स्कूर, इसको मैंने फाव कैसे सीधा कर दिया, तो इस पूरे का एरिया बाहर का एरिया किता था, फूर पाई आर स्कूर, ये बन गया, और ये क्या है बच्चों, इसकी विट्थ, जब खोलोगे तो कुछ वि पे VII hazırге दृतुर, आर मॉलिम का फूर्मला बोल्डग ओलें एइं फूरें बेट इन्टू लगए लेंडेंट इंटू इंटू ब्रैट इंटू हाइए अट लेंट इंटू बैदिए लेंटू ब्रैट ब टूंगा इसक हो गया, इसको मैं एड जो विल्स के निढ़ा इंट निकलाए तो बच्चों इसका मास निकलाएगा 1 meter cube volume का mass row है 2 meter cube का 2 row है तो इतने का इतने times of row so you can get the value of dm now you can get the value of dm now dm क्या हो जाएगा 1 meter cube का mass row 2 meter cube का 2 row तो इतने meter cube का इतना row 4 pi r multiplied by dr multiplied by row यह आपको dm की value मिल गई अब देखो dm के expression में dr आ गया इसको यहाँ पे अगर रखें तो integrate हो सकता है इतना note कर लो फिर मैं आगे बढ़ू है इतनी बाते note कर लो वीडियो को pause करके एक दो तीन चर परणचे साथ आठना देस गया रहा पॉस कर लिया note कर लिया इसको मैं मिटार रहा हूं मिटार दूं इसको मिटार दूं अब इसकी जरुत हमें है नहीं पास कर लो पीछे चले जओ सबसे अच्छा पाइदा ओनलाइन निकाहिए नुकसान भी बहुत है बट पाइदा लब से चाहिए कि यू के गो बैक है ना वापस जा सकते हैं कभी पढ़ सकते हैं तो डीम आ गया फोर पाई आर डी आर इंटू रो फोर पाई आर स्क्वेर हो और विड़ कितनी होगी? डी आर, है ना? इसका वाल्युम होगा फोर पाई आर स्क्वेर डी आर और इसका मास जब निकाल होगे तो फोर पाई आर स्क्वेर डी 1 इंटू रोर इंटू रो इंटू रो को बताँगे कोंपीशन लिए इसकी डेशन इंटू और 3 0 से लेके R तक जाना है भूल तो नहीं कहा है DM की जगा 4 pi r square dr into rho into r square तरही लोग आपको बताएंगे competition के लिए इसकी derivation important नहीं है वो लोग गलत कह रहे हैं बेटा important है तो मैं आप रोज समझ में आ रहे हैं कि 3 dimensional body को आप integrate कैसे करते हो अब इसके अंदर मैं बढ़ियां सवाल बना सकता हूँ मैं इसकी density vary करा दूँगा मैं बोलूँगा मेरे पास ऐसा स्वेर जिसपे mass uniformly distributed है ही नहीं अंदर mass कम है बाहर mass जादा अगर आपको approach नहीं पता कर भी ही नहीं सकते आगे बढ़े इसको मिटार दे यहां को gravitational फादे सब चीज़े बहुत पाइदा करती है यह पूरी जो approach है यहां से i की value 2 by 3 बाहर 4 pi बाहर constant है न 2 by 3 जा constant 4 is constant pi is constant rho is also constant rho क्या है mass upon volume यही तो है mass per unit volume इस पूरे sphere का mass बताओ capital M इस पूरे sphere का volume बटाओ 4 by 3 pi r cube इसमें तो mass पूरी जगा है न तो solid sphere है वो तो elemental जो तुमने लिया था उसको तुमने कहा था उसके अंदर mass नहीं हो तो elemental के लिए हो आपने hollow sphere पतला सा hollow sphere फिर एक और hollow sphere फिर एक और hollow sphere एक और hollow sphere एक और hollow constant radius constant sub constant तो बहाल ले सकते हैं अंदर r square r square r की power 4 dr 0 से लेके r तक so i is equals to 2 by 3 4 pi rho की value रख दें 3m upon 4 pi r cube सही है integration of r की power 4 बच्चो r की power 4 का integration होगा r की power 5 by 5 0 से r तक 4 pi से 4 pi मर जाएगा 3 से 3 मर जाएगा so i is equals to 2m upon 4 pi मर गया ना 4 भी तो मर गया 2m upon r cube यहां से r की power 5 by 5 minus 0 की power 5 by 5 r की power 5 by 5 r cube से उसमें से r cube कट जाएगा 2m क्या बचेगा उपर r square बटे 5 that is the answer यह answer है 2m यहां से q बट गे r square बचेगा 2 by 5 m r square solid sphere का 2 by 5 m r square hollow sphere का 2 by 3 m r square याद करो सर आप तो बुल्डे हो आपको तो याद होगे जादा किसका है solid का की hollow का दिमाग चलो और क्यों दिमाग चलो hollow में जो mass है वो पूरा end पे है पूरा का पूरा mass end पे होलो में अंदर कोई mass नहीं है यानि सारा mass r distance पे है सारा का सारा mass axis से axis से दूर है काफी hollow के अंदर तो moment of inertia जादा आएगा moment of inertia क्या होता है m r square और सारा mass axis से काफी दूर है तो उसका moment of inertia जादा है इसलिए उसका 2 by 3 m r square solid में mass अंदर भी है बाहर भी है हर तरफ है जो mass end है total वो पूरे में बटा हुआ है सारा का सारा mass अगर surface पे होता तो moment of inertia जादा होता क्योंकि सब axis से दूर होता यहाँ काफी mass axis के pass में है इसलिए इसका moment of inertia कम है 2 by 5 कौन बढ़ा है 2 by 5 की 2 by 3 2 by 3 बढ़ा है तो यहाद रखना है 2 by 3 m r square 2 by 5 m r square किसका बढ़ा होगा इस hollow का क्यों क्योंकि hollow में सारा mass कहा है दूर दूर है mass दूर है तो m r square सबके लिए r की value बड़ी solid में कई mass pass में है तो उसके लिए r की value छोटी है m r square कमाएगा solid का 2 by 5 m r square hollow का 2 by 3 m r square clear हुई पूरी derivation इसको rewind करो फिर से देखो नहीं clear हुई तो मिटार दे and this is not only important for school exam ऐसा नहीं है यार competition में थोड़ा सा थोड़ा सा में बता रहो भाई सा थोड़ा सा variation करेगा और आपसे सवाल नहीं हिल पाएगा अगर आपको ये approach नहीं बता है तो इसके बाद हम लोग बात करने जा रहे हैं कोन के बारे में moment of inertia of a hollow cone एक hollow cone hollow cone समझ रहे हो वो happy birthday to you काते वोग जो टोपी अपन पहनते हैं वो hollow cone होता है कि नहीं जो तुम जब छोटे थे तो ममी पापा ऐसे सरपेज़ा है ज़र से लगा देते थे वो टोपी आदे तो वो एक hollow cone है हमें उसका moment of inertia निकालना है given है कि उस cone का mass M है radius R है और तेहड़ी वाली height slant height L है हमें उसका moment of inertia find करना है मतलग ये रहा अपने पास cone A ये और इसके अंदर कोई material नहीं भरा जित्ता भी material है से वो सिर्फ सरफेस पे है इसका radius हमसे बोला R और ये slant height हमसे बोली L है अब इसका moment of inertia हमको बच्चों is axis के about is axis के about iis axis के about निकालना है ठीक है जो कोन की axis होती है क्या किया जाये भाई क्या कीया जाये कैसा mass है distributed mass है क्या किया जाये हमने क्या कहा हमने कहा कोन के ओपर की टोपी जो इसे budget है इसको अड़ा दो कटक चाकू से मार केRight कि पंवनाड़ क्छाक फिर कहाट को से एक लेयर और काटो य जु लेयर काट रहे हो पतली-पतली लेयर काट रहे हो यह यह मैं गहां हम इसको आप चाकू से काटते पतली लेयर, यह लेयर क्या होंगी, डिस्क होंगी, या रिंग होंगी, सोचके बोलना, उपर से देखो, खोखला आई है, टोपी, पूरी खोखली, आपने काटकचा, रिंग बनेगी, कि डिस्क? ring बनेगी, अंदर तो कोई material है नहीं इसमें, तो यह हमारा हो गया यहाँ पर elemental ring जो छोटा-छोटा mass काटना है, वो elemental ring हो गया एक ring यह हो गई एक ring यह हो गई, एक ring यह हो गई एक ring यह हो गई, करते, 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 करते अगर हम सारी ring का moment of inertia निकाल के जोड़ दे, तो वो कौन का moment of inertia बनेगा एक ring यह, एक ring यह, एक ring यह, एक ring यह यह, यहां से लेके यहां तक मैं इस hollow cone को किसमें तोड़ दूँ infinite elementary rings में बचो, ring का moment of inertia छोटी सी ring का moment of inertia di, इसका mass माल लेंगे हम कितना, dm, और इसका radius नहीं पता, let that be moment of inertia of disc, याद आया moment of inertia of ring, very sorry ring का moment of inertia बच्चो, mr square, disc होती तो mr square by 2 तो यह, इस ring का mass dm है radius r है, तो dm r square बोल दिया, अब हमने कहा, ऐसी ही ring यहां काट लो, ऐसी ही ring यहां, ऐसी ही ring यहां, और जानते हो, सब में r change हो रहा है, so r vary हो रहा है, यहां पर r एक दमी नहीं यह बढ़ते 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 यहां पर r बढ़ गया, तो या तो r के टम्स पर बात कर ले हम, या तो हम यह बोलें, कि सब के लिए यह distance भी change हो रहा है, let us call this distance as x और इस वाली ring की जो width है, उसको हमने बोला dx, हमने बोला x distance नीचे आके छोटी सी ring काटी है dx width की जरा, समझो क्या बोला है हम यह जो ring है, यह ठीक है, यह जो ring आपको दिखाई दे रही है, इसकी कुछ width हमने मान ली, यह समझ में आ रहा है अंदर कोई material नहीं है बढ़ इस ring की हमने क्या मान ली, width इस width हो कितना माना हमने, dx radius कितना इसका r अब हम बोल सकते हैं कि x को हम यहाँ पे 0 रख ले और यहाँ आते-आते x को l ले ले अगर हम x को 0 से लेके l तक cover करे, तो मेरे ख्याल से इसके अंदर की सारी ring cover हो जाएगी, और ring का moment of inertia dmr square, अच्छा यह भी सोचो moment of inertia of ring, mr square किस axis के about होता था ऐसी axis के about जो ring के center of mass से pass करे, और ring के plane के perpendicular हो, जड़ा ध्यान दो यह axis ऐसी ही है, एक तो यह इस ring के center of mass से pass कर रही दूसरा इस ring के plane से ring के अपने ऐसे काटी ना, कचक यह ring के plane से perpendicular भी है, तो ठीक है, formula लगा सकते है जितनी भी ring काटोगे, सब के लिए यह वाली condition satisfy होगी सब के center of mass से pass कर रही axis, और सब के plane के perpendicular है बहुत बढ़ी है भाई, मतलब हमको सारी ring काट नहीं है, यानि हमको इसको m और r इंटिग्रेट नहीं हो सकता हाई हाई, भाई या dm के साथ या तो m का term integrate करो, या r के साथ r square के साथ dr का term होना चाहिए अब हम क्या करें, क्या करें, क्या करें क्या करें, तो हमने दिमाग लगाया हमने बोला कि यह जो इसमें mass है वो कैसे distributed है, जड़ा हमको बताओ, इसमें mass volume में distributed है या area पे distributed है सोच की बोलना, कोन three dimensional है मैं मानता हूँ पर mass यहाँ पे 3D में नहीं है mass सिर्फ surface पे mass कहा है सिर्फ, सिर्फ surface पे mass है, कोन के अंदर कोई mass मतलब mass सिर्फ area पे है ध्यान देना, hollow cone के अंदर जितना भी mass है, वो mass कहां पे है, सिर्फेस में है मतलब area पे mass है, अंदर volume के कोई mass नहीं, तो हम यहा लेंगे mass per unit area, जितना भी mass है, उसके curve surface पे mass per unit area, हमने इसको माल लिया, sigma यानि एक meter square के area का mass कितना हो जाएगा, sigma अगर मैं इस ring का area निकाल लूँ, तो मुझे इसका mass पता चल जाएगा एक meter square का mass कितना है, sigma, तो इसके area का mass कितना होगा, area multiplied by sigma, sigma क्या है, mass per unit area, छोटे area का mass, sorry, हाँ छोटे से area का, one meter square का mass, sigma तो इतने का mass, इतना multiplied by sigma, तो हमें area चाहिए, तो area of ring, इस ring का area मेरे साथ बोलो बच्चो area कैसे निकालोगे, क्या किया जाए क्या किया जाए, ring का area कैसे निकाले, इस ring को यहां से card दो, card कैसे सीधा खोल दो, तो मैंने card case को सीधा खोल दिया, ठीक है, कोई दिक्खत नहीं, छोल गया, यह width कितनी है d x कोई दिक्कत नहीं और ये खोला ये length कितनी हो जाएगी आपने इसको खोला ये पूरा कितना था 2 pi r तो वही length बन जाएगा हाँ या ना 2 pi r इसका area कितना हो जाएगा length into breadth 2 pi r multiplied by d x clear है अगर मैं आपसे पूछूँ अब mass of ring बच्चों प्यारे बच्चों नन्ने मुन्ने बच्चों बताओ क्या होगा mass क्या होता है देखो 1 meter square का mass sigma 2 meter square का 2 sigma तो इतने area का इतने into sigma तो 2 pi r d x multiplied by sigma सो आप यहाँ पर आप substitute करोगे integration of dm की जगे 2 pi r d x sigma r square क्या इतनी बात आपको समझ में आई आपने यहाँ से mass की term को हटाया और उसकी जगे x वगेरा या r वगेरा का term आप लेके आए समझ में आए कैसे इसका mass निकालते हैं clear हुआ mass per unit area sigma फिर हमने इसका area निकाल लिया इसका area इसको खोला 2 pi r length with 2 d x तो 2 pi r into d x इसका area area multiplied by sigma becomes mass a to r square अभी भी यह integrate नहीं हो सकता problem क्या है problem क्या है problem यह है कि r है हमारे पास और d x है जड़ा आगे बढ़ते हैं तो समझते हैं कहाणी problem क्या है equal to मैं 2 को बाहर ले आउं constant pi को बाहर ले आउं constant sigma बाहर आजाएगा constant अंदर बच रहा r cube d x sigma क्यों बाहर आया बच्चों sigma क्या है हमारा mass per unit area what is sigma sigma is total mass upon total area mass per unit area total mass total area बच्चों कौन सा लोगे mass कहाँ पे है curved surface पे तो curved surface area कौन का कितना होता है pi r l sigma की value देखो constant आ रही m constant r constant l constant pi constant sigma constant बाहर आगया sigma क्या होता है total mass upon total area area कौन सा लिया curved surface जिस पे mass था तो आप देख लोगे ये सारी चीज़े बाहर आगई अब problem क्या है r का integration आप करना चाहते हो dx के साथ ये भी possible नहीं है अब हमें फिर से कुछ substitution करना पड़ेगा ऐसा substitution जिससे r की जगा x आ जाए क्या किया जाए तो हमने कहा एक ये triangle देखो एक बड़ा वाला triangle देखो ठीक है? कौन को थोड़ी तर 2d की नजर से देखो एक ये triangle देखो एक बड़ा वाला triangle देखो तो आपको देख रहा हूँ ये छोटा triangle और बड़ा triangle आपस में similar है हाई हाई similar है तो हम बोल सकते है r upon r is equal to x upon l इसको note कर लो फिर लिखते हैं इस बात को note कर लिए बच्चों वीडियो को पॉस करके मैं इस बात को मिटारने जा रहा हूँ कर लिया पका मिटा दें note कर लिजे अब देखो मैं आपको क्या idea दे रहा हूँ बच्चों मैं आपको ये idea दे रहा हूँ कि ये triangle और बड़ा triangle आपस में similar है तो इसका base upon इसका base r upon r is equals to इसकी slant height upon बड़े वाले की slant height x by l यहां से r की value मिल गई r by l into x अब आप r को x के terms में express कर चुके हो यहां पर लिख दो 2 pi sigma r cube की जगे r by l यानि r cube by l cube x cube dx भोलो सही है अब आप integration कर सकते हो x को कहां से कहां vary कर रहा होगे आपको सबसे पहली ring यहां चाहिए फिर यहां चाहिए फिर यहां चाहिए फिर यहां चाहिए फिर यहां करते करते यहां तक ring लानी है last में सारी rings का MOI जोड़ोगे तो कौन का हैगा यानि x की value 0 से चलते हुए x की value l तक आना है तो 0 से capital L हो गया इसका integration इसके बाद बच्चों बस value पुट करनी है खेल पूरी तरह से खतम हो चुका है इसके बाद इस question में कोई दम नहीं है आप इसको note कलने में में मिटार दूँ फिर आगे solve करूँ note कलने बाद पॉस करके यहां तक फिर मैं इसको मिटार दूँ कर लिया okay इसके खेल पे कोई दम नहीं है कहानी कदम हो गई है i is equals to 2 pi sigma की value m upon pi r l r cube बाहर l cube बाहर integration of x cube dx 0 से लेके l तक pi से pi मर गया इस r cube से 1 r मर जाएगा तो 2m r square यह हो जाएगा l की power 4 x cube का integration x की power 4 by 4 0 से लेके l 2m r square यह हो जाएगा l की power 4 by 4 minus 0 की power 4 by 4 l की power 4 l की power 4 cancel यह एगा सिर्फ 4 बोलो ख्लियर है यह एगा l की power 4 by 4 l की power 4 l की power 4 cancel यह बचा 2 अच्छा 2 to the 4 m r square by 2 and that is the answer so hollow cone का mo i hollow cone का mo i आएगा m r square by 2 m r square मैंने use किया फिर मैंने का यह dm मुझे नहीं पता चला मैंने का mass per unit area sigma इसका area हमने निकाल लिया खोला 2 pi r multiplied by dx और उसके बाद हमने multiply किया sigma से इसका mass मिला फिर integrate करना चाहा अगली problem यह फस गई थी फिर हमने कहा similarity यूज़ करो और question खतम clear okay अब हमारा आखरी यहां पर आज का topic जो की है moment of inertia of solid cone यह hollow cone था अब solid cone mo i of solid cone mo i of a solid cone अच्छा आपने देखा hollow cone में slant height से कोई फरक नहीं पड़ा बस derivation कराने के लिवे ने slant height का use किया moment of inertia of a solid cone अब solid cone क्या होता है बच्चो वो जो अपन softy खाने नहीं जाते और उसमें softy आला उसमें अंदर ice cream बढ़के देता है वो solid cone होता है और कहीं बदमाशी कर देता है ना कहीं और ice cream उपर तक बढ़के नीचे छोड़ जाए नीचे biscuit biscuit फूरा उसका खार है तो उससे बोला करो कि भाई हमको mr square by 2 वाल ice cream नहीं चाहिए हमको 3 by 10 mr square चाहिए हाँ भगा देगा वो थपड़ मार के पता है मुझे भी तो solid cone का moment of inertia 3 by 10 mr square इसके बारे बात बात करेंगे mass m radius r height h slant height l माल लो जितने variable मानना हो hl से फरक नहीं पढ़ना तो solid cone आप समझगो जिसके अंदर ice cream पूरी भरी हुई हो जिस softy में वो solid cone है ठीक है पर अगला एक्जाम में सवाल है तो मुझेटा softy बना के आगा है कई लोग सुधर ही नहीं यहाँ पर उठा के इसे भी बना दिये है तो एसा एक्जाम में नहीं करना है जेई पॉइंट के इसाब से तो इसमें यह question नहीं आ सकता देखो जेई में क्या है कि अब इसका application पूछ लेगा वह इक दिन इसकी बीच ही कोई step देगे कहीं से कुछ पूछ लेगा इसकी mass density को change कर देगा कहेंगा mass density height depend कर रही कुसी पर depend कर रही अंदर से सवाल आएगा इसी के बहुत बाहर नहीं भागेगा यह रही एक्सेस ठीक है radius बोला है R, height बोली है H, slant height बोली है L, slant height के आपको जरुबत पड़ेगी नहीं चलो देखते है क्या करेंगा solid है पूरा अंदर भरा हुआ है क्या करना चाहते हो hollow cone वाला procedure अपना हो उपर जिसकी टोपी उड़ा हो पहले चाकू से फिर चाकू से एक layer काटो इस बार जब layer काटो के उपर से देखो ऐसे कच्याक यह पूरा अंदर material भरा हुआ softy अंदर भरी है कि नहीं पूरी तो यानि यहां से जब आप यह elemental जो आप portion काटना चाहते हो यह जो elemental portion आपने काटा है बच्चो दिस्विल भी डिस्क और रिंग बताओ इस बार तो डिस्क होगी ने material पूरा अंदर भरा हुआ है यहां से देखो यह आपने काटके निकाला इस में material अंदर भी इस में पूरा है पूरे में तो material भरा है इस किया तो दिस्विल भी elemental डिस्क ठीक है तो मैं बोलता हूँ कि उपर से अपन मान लेते हैं एक्स हाइट नीचे आके यहां पे डी एक्स विड्थ का हमने डिस्क काट लिया इस डिस्क के रेडियस को स्मॉल आ मान लिया अब डिस्क का moment of inertia मान लेते हैं डिस्क का मास कितना है छोटी सी डिस्क है elemental mass dm तो बच्चों डिस्क का moment of inertia होता है mr square by 2 condition यह है कि जो axis हो वो डिस्क के center of mass से पास करे और डिस्क के plane के perpendicular हो जरा ध्यान से देखो यह axis डिस्क के center of mass से पास कर रही और उसके plane के perpendicular है तो हम लिख सकते हैं di is equals to dm r square by 2 यहीं बच्चे गलती करते हैं बच्चे क्या बोलते हैं sir यह dm mass यह dm mass है r radius से बोलते है dm r square ले रो गलत हो गया उनको समझना है यह dm mass एक छोड़ा सा mass नहीं है यह अपने आप में disk है और disk का moment of inertia mr square by 2 तो हमें उसको use करना पड़ा कुछ नहीं करना है इसके बाद integrate करना है एसी खुब्दे सारी disk काटके जैसे वहाँ पर ring काट रहे थे यहाँ पर disk काटके सारी disk को अगर जोड़ दे तो solid cone मेंगा जानी solid cone किसे बनेगा infinite elemental disk से जोड़ते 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 जो इंफनाइट काट-काट-काट-काट-काट और उसको फिर जोड़तो तो d i का integration फिर two dimension है, सोचना, solid cone material अंदर भी है, surface पे भी है, मतलब material three dimension में है, मतलब यहाँ पे हमारे पास mass per unit volume होगा, जिसको हम row बोलेंगे, mass per unit area नहीं होगा, mass per unit volume, पूरे volume में mass भरा हुआ है, हर तरफ, मतलब एक meter cube volume का, जो mass होगा, वो row होगा, एक meter cube का row, दो meter cube का, दो row, यानि अगर हमको इसका dm निकालना है, तो हमें इसका volume चाहिए होगा, mass होगा, volume multiplied by row, एक meter cube का row है, तो इतने meter cube का, इतने into row, तो हमें चाहिए होगा volume of disk, बचो, volume of disk कैसे निकालेंगे, देखो, volume का formula, अगर मैं किन जीच का पूछू, तो आप बोलतो, length into breath into height, है ना, length into breath होता है बचो, area, मतलब volume का formula है, area into height, disk का हमें area पता है, ये circle, इसका area हो जाएगा, pi r square, और height कितनी है, dx, तो volume of disk होगया, area into height, हमने का, mass of disk, आपने का, आप तो ये हलवा है सर, एक meter cube का mass rho है, तो इतने meter cube का mass, इतने multiplied by rho, तो pi r square dx into rho, what is rho, mass per unit volume, इसी में जही को भी बदमाशी कर देगा, बोल देगा, rho variable है, ये case हो सकता है, वो बना के देगा, rho की equation बना के देगा, rho की value यहां रखोगे, integrate करते हो, तो rho की value डाल दे ना, खेल का, तो बाकी procedure यह चलेगा, बस rho की चो constant value हो, वो मत रखना, अभी सिखाता हूँ, कहाँ पर change करना है, अगर कोशन है, तो चलो, तो DM की जागे, आपन substitute करेंगे, pi r square dx, ये हो गया volume, pi r square dx, multiplied by rho, ये हो गया mass, multiplied by r square, clear है, आगे बड़े, क्या-क्या constant बाहर आ जाएगा, pi constant बाहर, rho constant बाहर, अंदर बचा, r की पार 4 dx, तो problem क्या है, और rho constant क्यों ही तो समझ रहा हूँ, rho क्या है, mass per unit volume, अगर मैं rho निकालना चाहूँ, तो क्या मैं rho निकाल सकता हूँ, या सर, आप बिलकुल निकाल सकते हैं, rho क्या है, total mass, m, mass per unit, total mass, m, volume कितना होता है, बच्चों कोन का, 1 by 3, pi r square h, ये होता है, कोन का volume, 1 by 3, pi r square h, तो इस भी 3m upon pi r square h, तो आप देख रहे हैं, rho constant है, m constant, r constant, h constant, तो rho बहार आगे हैं, अभी problem क्या चल रही है, कि r और dx integrate नहीं हो सकते, क्या problem solve कर लोगे यहां से, similarity, ये triangle, बड़ा ला triangle, similar है, ये triangle, बड़ा ला triangle, similar, इसका base upon बड़े वाले का base is equals to इसकी height upon बड़े वाले की height h, ये triangle, बड़ा ला triangle, इसका base upon इसका base, इसकी height upon total की height, यहां से r की value आपको मिल रही है, r by h into x, इस r की value को यहां substitute कर देंगे, pi rho r की power 4, h की power 4, x की power 4, dx, यहां तक note करें, फिर मैं यहां से इसको रब करके कहानी को आगे बढ़ाऊं, integration को, clear है, अब integration किसके terms में हो सकता है, x के terms में, x को कहां से कहा वैरी कराऊगे, सबसे पहले यहां discount होगे, फिर यहां करते करते करते, यहां तक discount होगे, 登録 x की value को 0 से लेके, vary कराते कराते, x की value को h तक ले जाना है, तो integration 0 से h, इसके बाद integrate कर दोगे, answer आ जाएगा, इस्टिल आप note कर लो, फिर मैं आगे बढ़ू, इस तरफ का note कर लिया, pause करके note कर लिजे, मिटार दे, लिख लिया है, ओके, integration को अपन आगे बढ़ाते हैं, तो भाई, i is equals to, i is equals to, pi, rho की value रख दे, m upon, rho की value वो है न, 3m upon pi r square h, r की power 4 बाहर आजाएगा, h की power 4 बाहर आजाएगा, अंदर बचेगा, integration of x की power 4 dx, 0 से h तक, pi से pi मर जाएगा, r square से r square थोड़ा सा मर जाएगा, 3m r square upon h की power 5, x की power 4 का integration होगा, x की power 5 by 5, 0 से लेके h, यह हो जाएगा, h की power 5, h की power 5, h की power 5 क्या हो जाएगा, cancel, और यह 2 छूड़ गया हमारा, देखो, यह 2, dm r square by 2, तो यह 2 भी बाहर रहेगा, अब, i is equals to, यहाँ आएगा, h की power 5 by 5, minus 0 की power, उसे मतलब नहीं, h की power 5, h की power 5, h की power 5, cancel, तो it will be, 3m r square upon, 2, 5s are 10, 3 by 10, m r square is the answer, so solid cone का, m o i, आएगा, मेरे पास, 3 by 10, m r square, clear, कहानी वही थी, वहाँ पर रिंग कटी, यहाँ पर, डिस्क कटी, वहाँ पर, slant height यूज किया, यहाँ पर, vertical height, अब मेरी एक बात सुनो, बड़ी important बात है, कि वहाँ पर, slant height की उली, और यहाँ पर, vertical height की उली, एक बड़ा अच्छा कोशन है, तो बच्चों यह समझो, कि वहाँ पर material surface पर था, अंदर नहीं था, तो हम surface वाले term को ज़्यादा भावदे रहे थे, इसको, यहाँ पर material surface पर भी है, अंदर भी है, तो हम यहाँ पर vertical height ले रहे है, यहाँ material अंदर भी भरा हुआ है, तो हमने vertical height को consider किया, क्योंकि material अंदर ज plant लेना पड़ा हो, यहाँ पर vertical, यह छोटा से difference था, जो पूछते हैं, दूसरी बात, किसका moment of inertia ज्यादा है, hollow का की solid का, चलो, sphere से start करते हैं, hollow sphere, 2 by 3 MR square, solid sphere, 2 by 5 MR square, hollow का ज्यादा है, 2 by 3, solid का कम है, 2 by 5, क्यों, क्योंकि hollow material दूर दूर था axis से, जितना दूर होगा MR square का value उतना बड़ा, उसी तरह से cone में, hollow cone, MR square by 2, मतलब 0.5 MR square, MR square by 2, मतलब 0.5 MR square, solid cone, 0.3 MR square, solid cone का कम है, hollow का ज्यादा, क्योंकि hollow में सारा material कहां पे है, surface पे है, axis से दूर है, तो R का term बड़ा है, तो MR square बड़ा रहा था, अब मैं बताने जा रहा हूं कि competition में क्या करेगा ऐसे सवाल में वो हमसे बोलेगा, रो की value मालो, competition में हमसे बोल देगा, J में हमसे बोल दिया, रो की value है 2x, समझो, मतलब रो की value x के साथ change कर लेगा, जैसे यसे x की value बढ़ेगी, वैसे वैसे रो की value बढ़ेगी, रो constant नहीं है, रो बहरी बले तो कुछ नहीं करना यार, सारी कहानी सेम रह यहां रो की जगे 2x रखना है, integrate मार देना है, खेल का तो, हो सकता हूँ, बोल दे, रो is equals to 2x, बटे, h, कोई दिक्कत नहीं, रो की value रखना है, बस इससे ज़्यादा कुछ यहां डिफर नहीं करेगा, जैई कभी भी, इससे ज़्यादा, बाकी यह करेगा, काट देगा इसक सभी body का complete कर दिया, अभी कुछ body का बचा है, क्यों, क्योंकि आपने parallel axis theorem और perpendicular axis theorem नहीं पढ़ा, तो अगला वीडियो है, perpendicular axis theorem, parallel axis theorem, उसके अंदर करेंगे questions, और उसके बाद भी questions बनें, तो moment of nature का एक और वीडियो, complete topic रहेगा इस channel पे हमेशा, चलिए पढ़ाई करते रहे है, all the very best.